दुनिया भर की तमाम नदियाँ अपना जल कहाँ ले जाती है? समुद्र में। किसी भी हिस्से में कहीं पर भी जो नदियाँ बहती हों, हो सकता है वो सीधी समुद्र में कोई नदी न मिले, वो दूसरी नदी में मिल जाती है। वो बड़ी नदी जाकर के फिर समुद्र में ही मिलती है। समुद्र को कामना नहीं है, समुद्र बुलाता नहीं, नदियों को आमंत्रण नहीं देता कि भाई तुम्हारा पानी लाके हमें दो, अपने आप जाता है। इसी तरह से जो धर्मशील हैं, यानी धर्म का आचरण करने वाले, अभी अपन इस पर विचार करेंगे कि धर्म का आचरण क्या होता है। जो धर्म का आचरण करने वाले हैं उनके पास इस दुनिया की सारी सुख सुविधाएँ भी अपने आप पहुंचती है। यानी जो धर्म का आचरण करने वाले धर्मशील हैं उनका तो जीवन सफल होता है, वो तो आगे जाकर के भी इस जन्म के बाद में भी ज़्यादा सुख को ही प्राप्त होते हैं। लेकिन इस दुनिया में भी तमाम सुख संपत्ति सुविधाएं, यश मान बढ़ाई अपने आप अनायास उन्हीं के पास जाती है। और ये एक उदाहरण है कि भाई हमारे भाई शंकर जी और बहन चंदू देवी सरल हृदय हैं। सादगी, सरलता, स्पष्टता, सच्चाई। और बहन जी में तो अपने इष्ट के प्रति अनन्य श्रद्धा भी बहुत जो बेशकीमती बहुमूल्य है वो भी है। तो अनायास ही जगत के सारे काम उनके सफल होते ही हैं, होते भी रहेंगे। और कोई दूसरा तरीका नहीं है दुनिया में सुखी होने का। हम कोशिश बहुत करते हैं। धर्मशील जो हैं वो क्या करते हैं, अपने मर्यादा पर अडिग रहते हैं। मर्यादा पर अडिग रहते हैं तो सुख संपत्ति तो अनायास जाती है। जैसे नदियों का पानी अनायास अपने आप बिना बुलाए समुद्र में जाता है।
इस बात को गोसाई तुलसीदास जी साहब ने रामायण में ऐसे कहा है, जिमि सरिता सागर में जाई, यद्यपि ताहि कामना नाई। जैसे नदी समुद्र की तरफ जाती है, यद्यपि समुद्र को इस बात की कोई ज़रूरत नहीं है कि पानी और आवे, नदी ला करके हमारे अंदर डाले, वहाँ कोई पानी की कमी है। जिमि सरिता सागर में जाई, यद्यपि ताहि कामना नाई। तिमि सुख संपत्ति बिनहि बुलाए, धरमसील पै जाहि सुभाए। इसी तरह से सुख संपत्ति बिना बुलाए धर्मशील के पास अपने स्वभाव से ही चली जाती है। और बिना बुलाए धर्म सुख संपत्ति आती है, बिना बुलाए नदियों का पानी समुद्र में आता है, तो इसका कारण क्या है? सुख संपत्ति किसे नहीं चाहिए, लेकिन नहीं, जो धर्मशील हैं वो संतोषी होते हैं। संतोषी होते हैं, जितना मालिक ने दे दिया उसमें खुश हैं। तब संपत्ति और सुख संपत्ति अपने आप आती है, क्योंकि उनका आचरण धर्ममय है। और सुख तृष्णा में नहीं है, सुख संतोष में है, सुख मन की शांति में है, सुख मन की निर्मलता में है। मन को निर्मल करने के कितने कितने उपाय पूरे जगत के लोग कर रहे हैं, सभी करते हैं, करना भी चाहिए, हमारा ये लक्ष्य है। लेकिन मन किन का निर्मल होता है? कितने तो तीर्थ लोग नहा के आ गए, मन पे रंच मात्र भी असर नहीं होता। कितनी बार नहाए, और जो तीर्थों में ही रहते हैं, अब तो तीर्थों में रहने वाले भी वहाँ रोज स्नान नहीं करते, लेकिन पुराने समय तक, थोड़े अरसे पहले तक, युगों युगों से ये परंपरा थी कि जो गंगा जी के किनारे रहते हैं वो तो गंगा जी में ही जाके सुबह स्नान करते थे। लेकिन क्या तीर्थों के आसपास की बसी हुई बस्तियों में, कस्बों में, शहरों में पापाचारी नहीं होते, पाप नहीं होता? अवश्य होता है। तो तीर्थों में नहाने से मन निर्मल नहीं होता, मन निर्मल होता है गुरुदेव के चरणों का आराधन करने से, गुरुदेव के नाम के आराधन से।
तीर्थों में नहाने से होता तो कल ही तो प्रयागराज में एक कंडक्टर का एक यात्री ने एक बच्चा था, बीस साल का, इक्कीस साल का, बिना किसी बात पे, साधारण बात पे नाराज़ होकर के तलवार जैसा एक हथियार था उसके पास, उस पर वार कर दिया गर्दन काटने के लिए। वो प्रयागराज तो तीर्थों का भी राजा है, सारे ही अपराध वैसे ही होते हैं। <clears throat> हरी बेल की कोरी तुमड़िया, सब तीरथ कर आई, जगन्नाथ का दर्शन किया, अजउन गई कड़ुआई। जैसे अपने यहाँ पे रेगिस्तान में वो कड़वी तुम्बी होती है ना, तस्तुम्बा, मतीरे जैसी होता है, छोटा पीले रंग का, इसी समय में पकता है आसोज में। तो <clears throat> अपन झोले में डाल करके तुम्बी को और चलें तीर्थ यात्रा करके आवें और उस तुम्बी को भी करवा लावें, गंगा जी में उसको दो चार डुबकी लगवा देवें, तो क्या उसकी कड़वाई जाएगी? क्या नहीं जाएगी। भले ही उसे द्वारका धाम, द्वारकानाथ के दर्शन करा दें, जगन्नाथ जी के दर्शन करा दें। इसी तरह से ये एक उदाहरण है जो महापुरुषों ने दिया है। सदगुरु कबीर साहब जी की ये वाणी है कि हरी बेल की कोरी तुमड़िया सब तीर्थ कर आई, जगन्नाथ का दर्शन किया अजौन गई कड़वाई। क्योंकि मन सुधरता ही नहीं, कितनी कोशिश कर लें, ऐसा हठीला हमारा मन है कि मन सुधरे ही नहीं, मन शांति के घाट पर आवे ही नहीं, मन संतोष के घाट पर आवे ही नहीं, तो फिर दुनिया में सुखी होने का कोई तरीका ही नहीं है। अपन ने पहले ही विचार किया था कि सुखी वो हैं जो संतोष जिन्होंने धारण किया है, फिर तो दुनिया के पदार्थों की कामना नहीं है तो भी अपने आप आते हैं, लेकिन संतोषी परम सुखी। बाकी कितना धन हो जाए और तृष्णा और बढ़ती रहे और उस तृष्णा के वशीभूत होकर के अशांत भी रहें, गलत सलत काम भी करें, पाप का बीज भी बोएं और फिर उसके बाद में सुखी होना चाहें तो कैसे सुखी हो सकते हैं? हो नहीं सकते। सुखी वो होंगे जो सच्चे गुरु भक्त हैं। कलयुग में सर्वोच्च धर्म, हमारा सर्वोच्च फर्ज, सुखी होने का सबसे बड़ा उपाय गुरु भक्ति है। पुराने युगों में तो दूसरे साधन भी थे, लेकिन इस युग में केवल गुरु भक्ति ही प्रधान है। इसलिए जिनकी लगन गुरु सो नाई, ते नर खर को कर समझानो बिरथा जन्म नसाई। जो गुरु भक्त हैं वो तो अपना जीवन सफल करते हैं, और जो गुरु भक्त नहीं हैं, कितनी कोशिश कर लें, कितने उपाय कर लें, न तो यहाँ दुनिया में सुखी हो सकते हैं और न आगे का अपना इस जन्म के बाद के समय को सुधार सकते हैं।
इसलिए हमारा एकमात्र फर्ज है कि दुनिया के सब काम करने ही चाहिए, अवश्य करें, लेकिन दुनिया के काम तो अनायास सफल होंगे जब हम मुख्यतः धर्मशीलता को देंगे, जब हम मुख्यतः भक्ति मार्ग को देंगे, गुरु भक्ति को प्रधान समझेंगे, तो जितनी दुनिया की ज़रूरतें हैं वो तो मालिक दया करके अपने आप पूरी करता है। जो कीड़ी से लगा करके हाथी तक का पेट भरता है, वो मालिक ऐसे ऐसे जगत में प्राणी हैं जो अपनी जगह से हिल नहीं सकते। अजगर वैसे तो चलते फिरते हैं, लेकिन बहुत बड़े अजगर होते हैं, वो चल फिर भी नहीं सकते। तो उनको तो उनकी जगह पर, उनके ठोर पर भी उनका भोजन परमात्मा की आज्ञा से कुदरत प्रकृति पहुंचाती है। इसलिए जगत के विस्तार के जितने काम हैं उनको गौण समझ करके करना चाहिए। करें अवश्य, करें तो मन से करें, ढंग से करें, ईमानदारी से करें, पूरी कोशिश करें, अधूरी कोशिश नहीं करें, काम बिगड़े नहीं। किसी काम को करना तो अच्छे तरीके से ही करना, प्रेम के तरीके से, प्रेम के तरीके से ही करना। लेकिन मुख्यतः परमात्मा के नाम में लगन लगाने की और परमात्मा में लगन लगाने यानी गुरुदेव के अंदर लगन जोड़ने की है। सब मंगल का मूल उस मालिक का नाम है। अभी अपन ने उस नाम की महिमा का सुंदर पाठ सबने मिलजुल करके किया। ये मंगल का मूल है, यानी कल्याण का, शुभ का, आनंद का ये खजाना है। या कि जब जिसके ऊपर परमात्मा के नाम की कृपा है, जो परमात्मा के नाम का प्रेमी है, उसका हर कार्य मंगलमय, शुभ और कल्याणमय होता है। बाकी जो दुनिया में उपाय करते हैं, कर्म कांड के जितने उपाय हैं, उनसे तो ज़्यादा फर्क पड़ता ही नहीं। अभी अपन ने विचार किया कर्म कांड के उपाय से तो उम्र भर तीर्थ यात्रा करते रहें, तब भी मन पे कुछ भी असर नहीं होता, उसका रंग यानी स्वभाव बदलता ही नहीं। लेकिन गुरुदेव के चरणों के अंदर यदि किसी का गहरा प्रेम हो तो उसका स्वभाव निश्चित तौर पर हर हालत में अवश्यम भावी तरीके से बदल जाएगा, वो शांत हो जाएगा। दुनिया भले ही उसे कह दे कि भाई नादान है, भोला है, कम समझदार है। कई बार तो लोग पागल और बावड़ा तक कह देते हैं, तो उनको तो फर्क ही नहीं पड़ता, भले ही कहो। क्यों? कि वो प्रेममयी हो गए हैं, तो सबसे प्रेम ही करते हैं। जो प्रेममयी है, जो परमात्मा से प्रेम करता है, वो जगत के किस प्राणी से द्रोह कर सकता है? वो सबसे प्रेम ही करेगा। और जो सबसे प्रेम करेगा, जो सबका भला चाहेगा, जिससे अपन प्रेम करते हैं, अपन उसका भला चाहते हैं, कल्याण चाहते हैं, जो सबका भला चाहता है उसका बुरा करने वाली ताकत दुनिया में है ही नहीं। जो सबका भला चाहता है, जो सबको आदर देता है, जो सबका सम्मान करता है, जो सबकी सेवा करता है, ऐसा कौन कर सकता है? जो भक्त है, जो परमात्मा से प्रेम करता है, वो प्राणी मात्र से प्रेम कर सकता है। इंसान नहीं, दूसरे प्राणियों से भी वो प्रेम कर सकता है, और वही कर सकता है, दूसरा नहीं कर पाएगा, क्योंकि परमात्मा अलग-अलग तो है नहीं। कोई आदमी दस आदमियों से प्रेम करे और ग्यारहवें से विरोध करे, ग्यारहवें से घृणा करे, ग्यारहवें को कष्ट पहुंचावे, तो वो परमात्मा से प्रेम करने वाला नहीं हुआ, क्योंकि ग्यारहवें के, ग्यारहवें व्यक्ति के हृदय में भी वही एक परमात्मा विराजमान है जो उसके खुद के अंदर विराजमान है। इसलिए परमात्मा से प्रेम करने वाला ही सबसे प्रेम कर सकता है। और ऐसे लोगों का जीवन सरल होता है, ऐसे लोगों का जीवन संतोषी होता है, ऐसे लोगों का मन शांत होता है, ऐसे लोग ही दुनिया में रहते हुए भी सुखी रह सकते हैं। जब अपना मन शांत हो गया तो अपने लिए दुनिया पूरी शांत हो गई। अगर अपने मन में आग लगी हुई है तो बाहर दुनिया में भी आग लगी हुई है। यानी जो अशांत चित्त हैं उनको जगत में भी किसी काम में, किसी जगह, किसी व्यक्ति से, किसी भी तरीके से शांति नहीं मिलती, क्योंकि जो गर्मी है वो तो अंदर है, वो तो मन में लगी हुई है। किसी का क्रोध का स्वभाव है, बात बात पे या बिना बात पे क्रोध आता है, अब उसको शांत कौन कर सकता है? और यदि किसी का मन शांत है, अंदर से उसके क्षमा विराजमान है चित्त में, और उसे क्रोध आता नहीं, उदार चित्त है, सबको क्षमा करता है, सबका सम्मान करता है, सबसे स्नेह करता है, उसको क्रोध आता ही नहीं। अब उसके चित्त को अशांत करना चाहें, उसे जलाना चाहें, द्रोह, द्रोह पैदा करना चाहें तो होगा कैसे? इसलिए हमारा कर्तव्य है कि दुनिया के सब काम करते हुए भी मुख्य ध्यान अपने गुरुदेव के चरणों में लगाए रखें और दुनिया के सब काम उनकी सेवा समझ करके करें, उनका आदेश समझ करके करें, उनकी प्रसन्नता के निमित्त करें। तो इस जगत में भी सुख पाएँगे, इस जगत में भी यश फैलेगा। जो परमात्मा के नाम के अनुयायी हैं, उनका इस जगत में भी यश फैलता ही है। अभी अपन ने जो नाम की महिमा का पाठ अभी जो अपन ने किया, उसके अंदर जो सतगुरु कबीर साहब जी का जो भजन बोला जाता है, बड़ा दिव्य है, उसके अंतिम कड़ी यही है। <clears throat> जय तक देवी काली के गुण संत चरण लोलाई, कहें कबीर काटो यम फंदा सुकृति लाग दुआ। ये तो है कि भाई कोई भी माया और काल के विघ्न जो है, सदगुरु नाम पर प्रभावी नहीं होते। फिर बाप जी साहब का जो पाठ है, उसमें शुरू में नाम की महिमा है, उसमें भी यही है। <clears throat> सत्य नाम सतगुरु सही तासम ओरन आन, मोसे पापी अदम पर करतज कृपा मान। ये तो नाम की महिमा हो गई। और जब वहाँ पाठ समाप्त होता है, वहाँ पे है कि <clears throat> झूठे कच्चे भक्त जो सबका बड़ विश्वास, सतनामी साकार है जो संतन मतदास। सतनामी यानी जो संत मत में आ गए हैं, जो सत्य नाम का इष्ट रखते हैं, जो सत्य नाम का सुमरण करते हैं, जो सत्य नाम की घट में साधना करते हैं, उनका साका रहे। उनका साका ये बाबजी साहब का दिया हुआ आशीर्वाद है। केवल अपने को नहीं दिया है, पूरे संत मत के जितने सत्संगी हैं उन सब के लिए है, क्योंकि सभी सतनामी हैं। अपन कहेंगे नहीं हमारे को दिया, अपने को तो दिया ही है, लेकिन बाप जी का दिल बहुत बड़ा है, जितना अपन सोचते हैं अपनी कल्पना के दायरे में नहीं आ सकता, उससे ज़्यादा बड़ा है। तो बाप जी साहब ने हमें क्या प्रार्थना करना सिखाया कि सतनामी साकार रहे जो संतन मतदास, जो संतों के मत के अनुयायी हैं, जो संतों के चरणों के दास हैं, उनका जगत में भी साका रहेगा। ये साका क्या होता है? साका होता है यश की गाथा, कीर्ति। बड़े बड़े लोगों के यश होते हैं, अपना तो साधारण जीवन है सब लोगों का, लेकिन दुनिया में कई ऐसे महान लोग हो जाते हैं जो इतने बड़े बड़े काम कर जाते हैं कि उनको याद रखने के लिए बाद में युग बीत जाते हैं, लेकिन उनका नाम चलता रहता है, उनके नाम पर संवत चल जाती है। जैसे विक्रम संवत 2080, तो विक्रमादित्य महान धर्मशील राजा अपने यहाँ हो गए मध्य युग में।
उनके जो कार्य थे, कर्तव्य थे, जो कर्म थे, वो बड़े सुंदर थे। धर्म की प्रतिष्ठा, सनातन धर्म की प्रतिष्ठा के उन्होंने बहुत काम किए। तो उनके नाम से संवत चल गई, ये साका है, जिसको आज हम याद करते हैं 2080 साल पहले इसी उज्जैन की नगरी में विक्रमादित्य हुए थे। ऐसे ही जो है ना संवत और भी महान लोगों के पीछे चलती है। मुसलमानों में हजरत मोहम्मद पैगंबर साहब हुए, वो खुदा के पैगंबर थे, दूत थे, उनके नाम से हिजरी संवत चलता है। ईसा मसीह हुए, ईसाइयों के आदि पथ प्रवर्तक, और उनको आज 2023 साल हो गया। तो 2023 साल पहले इसी पृथ्वी पर ईसा मसीह हुए, उन्होंने बहुत से लोगों को धर्म का मार्ग सिखाया। मोहम्मद साहब ने बहुत लोगों को धर्म का मार्ग सिखाया, इसलिए उनके नाम से संवत चलती है, सन चलता है। तो ये साका है, उसको कहते हैं जिनके नाम से जिनकी कीर्ति अक्षय होती है, यानी कि उनकी कीर्ति कभी ख़त्म नहीं होगी, ऐसा मान लिया जाता है। वैसे तो यहाँ की रचना नासवान है तो होगी, लेकिन यह भी बहुत बड़ी बात है कि हज़ारों साल तक किसी को याद किया जाए। तो किसको याद किया जाता है? जो अच्छे काम करते हैं। अब कलयुग का समय है, भक्ति का मार्ग, भक्ति मार्ग का समय आ गया है। बाप जी साहब ने दया करके उचित समय समझ करके ऐसा आशीर्वाद दे दिया है कि जो सतनामी होंगे, जो संतों के मत के दास होंगे, उनका साका अवश्य रहेगा, यानी उनके जस को बट्टा नहीं लग सकता। उनका जस, उनकी कीर्ति अक्षय रहेगी, चलती जाएगी, लोग याद करते रहेंगे। तो हम भी ऐसा काम करें, क्यों? करना सबको चाहिए, लेकिन हमारा फर्ज कुछ ज़्यादा हो गया है। क्यों ज़्यादा हो गया है? कि हमें ऐसे महान गुरु मिल गए जिनकी कृपा से तो हमारा साकार रह सकता है, नहीं तो हमारे ऐसे कौन से हमारे अंदर गुण हैं। हम लोगों में तो, अपन लोगों में तो ऐसे गुण नहीं है, लेकिन चूंकि हम बड़े महान पूर्ण दिव्य परमात्मा के साक्षात स्वरूप ही जो थे, ऐसे गुरुदेव के सेवक हैं, ऐसे गुरुदेव के अनुयायी हैं, ऐसे गुरुदेव के चरणों के दास हैं, तो हमारा भी साका रह, रह सकता है, रहना ही चाहिए। हमें उसके लिए कुछ उसके लायक बनना चाहिए। और उसके लायक क्या बनना है कि बाप जी के चरणों में हमारी लगन दिनों दिन बढ़ती रहे, नहीं तो जीवन बेकार चला जाएगा। दुनिया में पैसा सभी लोग कमाते हैं। महापुरुषों ने कहा पैसा तो कमाने के और भी कई तरीके हैं, पाप के पाप के तरीके से भी पैसा कमाया जा सकता है, लेकिन उस पैसे से शांति नहीं मिलेगी, उस पैसे से सुख नहीं मिलेगा।
इस समय, वर्तमान समय में दुनिया में एक बड़ा युद्ध चल रहा है। अब युद्ध क्या है? कुछ नहीं है, धर्म के नाम पर लड़ रहे हैं। कहते हैं हम दो अलग-अलग धर्मों को एक इलाके को बांट करके दो देश बना दिए गए 1948 में, और एक हिस्सा यहूदियों को दे दिया गया, एक हिस्सा फिलिस्तीन के नाम से मुसलमानों को दे दिया गया। दोनों ही कहते हैं कि हम अपने धर्म के लिए ये काम कर रहे हैं और एक दूसरे का गला काट रहे हैं। बेशुमार वो युद्ध, इस समय का जो युद्ध चल रहा है वो युद्ध की मर्यादा तोड़ करके चल रहा है। औरतों को, बच्चों को, नादानों को, जो हाथ में आ गया उसको पकड़ करके बंधक बना लिया। तो दूसरी तरफ से भी उन्होंने बेशुमार बम गिराए, पूरी गाजा पट्टी लगभग तहस नहस हो गई। ये क्या तरीका है? अब उनके पास संपत्ति तो बहुत है, तभी तो युद्ध लड़ रहे हैं। इतना खर्चा कहाँ से आता है? रोजाना जो है ना पचास हज़ार करोड़ या सत्तर अस्सी हज़ार करोड़ या लाख, एक लाख करोड़ तक का खर्चा उस युद्ध में हो रहा होगा, इतने बम गिरा रहे हैं। तो वो जो आसान, जो अधर्म से कमाया हुआ पैसा, अपनी बात सुनो, इतनी धर्मशील बनना है। अधर्म से कमाया हुआ पैसा इस तरह से बुद्धि को खराब करता है कि एक दूसरे की गर्दन काट रहे हैं और खुश होते हैं कि हमने उनका ज़्यादा नुकसान कर दिया। हो सकता है हमने एक पक्ष ने दूसरे पक्ष का ज़्यादा नुकसान कर दिया। आज के शाम की लड़ाई जब समाप्त हो गई, अभी तो चार दिन का युद्ध विराम है, परसों से वापस शुरू होगी। एक पक्ष कहे कि भाई हमने पाँच हज़ार आदमियों को आज उनके शत्रुओं के पाँच हज़ार आदमियों को ख़त्म कर दिया, तो शत्रु कहेगा जो थोड़ा कमज़ोर पड़ता है वो कहेगा पंद्रह सौ मैंने भी कर दिए, साढ़े छः हज़ार आदमी मारे गए, दोनों तरफ तालियां बजा रहे हैं। ये संपत्ति का कैसा उपयोग है देखो। इसलिए हमें अधर्म से पैसा नहीं कमाना। अधर्म से पैसा कमाने से बुद्धि वैसी ही जरूर हो जाएगी। फिर दूसरे का गला काटने पर, नुकसान होने पर, दूसरे को कष्ट पहुंचने पर हम आनंद मनाएंगे, तो परिणाम में हमें भी दुख ही भोगना पड़ेगा। यहाँ तो इस तरह से गला काट काट के मर रहे हैं और आगे नरक तैयार है। तो हमें इस बात पर ज़्यादा विचार नहीं करना, ये राजनीति की बातें हैं, लेकिन दुनिया में इस समय ऐसा हो रहा है। ऐसा समय सभी हर युग में आता है। इसलिए हमें हर युग में कौन सुखी रहेगा?
हर युग में वही सुखी रहेगा जो धर्मशील होगा, जो गुरु भक्त होगा, जो भक्ति के मार्ग पर आएगा, सत्यनाम की शरण लेगा, सत्यनाम का सुमरण करेगा, सत्यनाम से लगन जोड़ेगा। हर समय सोते बैठते उठते जागते बाप जी के नाम को याद रखें और दुनिया का साफ काम करें। बाप जी दया करके अवश्य सफल करेंगे। बच्चों ने ही आज नया काम शुरू किया है, देख करके मुझे खुशी होती है, क्योंकि मैं इस परिवार से पचास साल पहले, आज से ठीक पचास साल पहले दो तीन महीने करते हैं, तब मैं संपर्क में आया था, तो मैं तब से जानता हूँ। तो अब बच्चे उन्नति करते हैं तो बहुत खुशी की बात है। और ये इस मुकाम पर भी पहुँचे हैं इसलिए कि मैंने शुरू में कहा था कि इनका जीवन सरल है, सादा है। एक बहुत बड़ी बात अंकल में यह है कि किसी की भी मदद करने को हमेशा तैयार रहते हैं। छोटा कस्बा है ये, लेकिन कोई अपनी समस्या लेकर के अंकल के पास गया है कभी भी, तो जितना हो सका है उन्होंने उसकी मदद ही की है। ऐसा ही स्वभाव होना चाहिए। पैसा तो सभी कमा लेते हैं। संतों ने कहा भी है, तुलसीदास जी साहब फरमाते हैं, सुत दारा और लक्ष्मी पापी के भी होए। सुत दारा यानी पुत्र, स्त्री, धन, संपत्ति, ये तो पापी लोग भी कमा लेते हैं, लेकिन वो अशांत रहते हैं, दुख पाते हैं। वो धन उनके लिए, वो संपत्ति उनके लिए शांति देने वाली नहीं, अशांति देने वाली होती है। अभी अपन ने विचार किया था, ऐसे ऐसी बड़ी बड़ी कौमें हैं दुनिया में, बड़े बड़े मुल्क हैं, उनके अंदर जिस कौम का जहाँ प्रभाव है वहाँ पे वो लोग संगठित हो जाते हैं, दूसरों पर अत्याचार करते हैं, फिर दूसरे उसका वापस मुकाबला करते हैं। ऐसे ऐसे करते करते युग बीत गए, कभी दुनिया से देवी शक्तियाँ और आसुरी शक्तियाँ समाप्त हुई नहीं। हमें दुनिया को सुधारने की नहीं, अपने आप को सुधारने की ज़रूरत है। तो इसलिए इसी कोशिश में रहें और मुख्यतः बाप जी के नाम की रखें, बाप जी के चरणों की शरण की रखें। जो काम दुनिया में करें, शरीर निर्वाह का काम भी करना पड़ता है, कुटुंब निर्वाह का काम भी करना पड़ता है, और भी कई तरह के काम जो हैं दुनिया में, जब तक शरीर है तब तक हमें कुछ न कुछ करते रहना पड़ेगा। कर्तव्य करने से हम विमुख नहीं हो सकते, कर्तव्य अवश्य करें, लेकिन जीवन जो है शरणागति की शैली का हो, सच्चे पूरे समर्थ महापुरुष की शरण लेकर के और उनकी सेवा समझ करके सब काम करें तो सदा आनंद ही आनंद रहेगा। इसी बात के साथ विराम।
बहुत दिनन से प्रीतम आए। भाग भले घर बैठे पाए। बहुत दिनन से प्रीतम आए। भाग भले घर बैठे पाए। मंगलाचार महामन राखो। नाम रसायन रसना चाखो।
मंगलाचार महामन राखो। नाम रसायन रसना चाखो।
मंदिर माही भयो उजियारा ले सूती अपना पिया प्यारा।
ले सोते अपना पिया प्यारा।
बहुत दिनन से सतगुरु आए। भाग भले घर बैठे पाए।
मैं निराश जो नौ निधि पाई, कहाँ करूँ पिया तुम्हारी बड़ाई।
निराश जो निधि पाई कहा करो पिया तुम्हारी
कहे कबीर मैं कछु न कीन्हा, सहज सुहाग पिया मोहि दीना।
कहे कबीर मैं कछु न कीना सहज सुहाग पिया मोहि दीना।
हो बोरी मैं कछु न कीन्हा, सहज सुहाग गुरु जी मोहि दीना।
मोरी तो कछु न कीना सहज सुहाग पिया मोहि दीना।
बहुत दिनन से प्रीतम आए, भाग भले घर बैठे पाए।